हेलो प्यारे बच्चों, कैसे हैं आप? मैं डॉक्टर सुशील आपका Physics May I Help You channel में तहे दिल से स्वागत करता हूं। आजकल हम कर रहे हैं class 12 की chemistry कोर्स का कर रहे हैं chapter नंबर 5 जो कि है पृष्ठ रसायन यानी कि SURFACE CHEMISTRY। और लास्ट क्लास में हमने आपको उत्प्रेरण के बारे में बताया था और आपको ध्यान हो, उत्प्रेरण एक ऐसी घटना होती है जिसमें कोई रासायनिक अभिक्रिया के वेग को प्रभावित करने वाले कारक को मिला देने पर रासायनिक अभिक्रिया के वेग जो होता है वो परिवर्तित हो जाता है। यानी कि रासायनिक अभिक्रिया या तो अपने सामान्य, जो उसका सामान्य वेग होता है, यदि किसी उत्प्रेरक को मिला दें तो उत्प्रेरक का काम होता है वो अभिक्रिया के वेग को प्रभावित करता है, या तो उसे बढ़ा देगा या फिर उसे घटा देगा। और इसको हम कहते थे, आपको ध्यान हो, धनात्मक उत्प्रेरक तथा ऋणात्मक उत्प्रेरक, और इस क्रिया को नाम देते थे उत्प्रेरण। आज वहीं से टॉपिक को आगे शुरू कर रहे हैं और अगला जो हमारा टॉपिक है वह है NCERT का 5.2.4 और वह हमारे पास है एंजाइम उत्प्रेरण यानी कि एंजाइम कैटालाइसिस। अब इस टॉपिक को हम समझते हैं। हमने पिछली क्लास में रासायनिक अभिक्रियाओं के बारे में बात करी थी और हमने जिन रासायनिक अभिक्रियाओं का जिक्र किया था वह हमारे व्यवहारिक जीवन से संबंधित थी, वह उद्योग धंधों से संबंधित थी, उन अभिक्रियाओं के बारे में हमने बात करी थी। अब एक बार सोचा जाए कि क्या रासायनिक अभिक्रियाएं केवल बाहर ही घटित होती हैं? क्या हमारे खुद के शरीर में रासायनिक अभिक्रियाएं घटित नहीं होती? आप खुद ही सोचिए, आप भोजन ग्रहण करते हैं और उस भोजन से हमारा शरीर पोषक तत्वों को निकाल देता है और हमारे शरीर को पोषित करता है। उन भोजन से प्रोटीनों को निकाल लिया जाता है हमारे शरीर द्वारा और हमको प्रोटीन प्रवाहित किया जाता है, दिया जाता है। उन भोज्य पदार्थों से विटामिन्स निकाल लिए जाते हैं और हमारे शरीर में विटामिन्स की पूर्ति होती है। केवल इतना ही नहीं, आप जानते हैं जल में जो डिफरेंट टाइप के जो मिनरल्स होते हैं उन मिनरल्स को भी हमारा शरीर क्या कर लेता है, एब्जॉर्ब कर लेता है। तो आप खुद ही सोचिए कि हमारा शरीर भी अपने आप में कितनी जबरदस्त रासायनिक अभिक्रियाओं को घटित करता है। और यह रासायनिक क्रियाएं हम कह सकते हैं कि जैसे एक सामान्य जीवन में रासायनिक अभिक्रियाओं को जब घटित होती है तो काफी समय लग जाता है। इसी प्रकार यदि हम अपने शरीर की बात करें तो हमारे शरीर में सामान्यतः जो हमारे शरीर का एक तापमान है, जो सामान्य मनुष्य का तापमान होता है 37 डिग्री सेंटीग्रेड, यदि उस ताप पर हम कहें कि हम जो भोजन ग्रहण कर रहे हैं उस भोजन को पचने में कितना समय लगेगा, यदि सामान्य प्रकार से वो भोजन पचे तो आपको पता होना चाहिए उसको पचने में लगभग 30 से 40 साल लग जाएंगे। और आप ये भी कह सकते हैं कुछ भोजन ऐसे होते हैं जिनको 50 साल लग जाते हैं पचने में, केवल एक टाइम का भोजन पचने में। तो पर आपको तो ऐसा नहीं लगता। आप जानते हैं आपने सुबह खाना खाया, दिन में आपको फिर भूख लग जाती है, रात को आपको फिर भूख लग जाती है, क्योंकि आपका वो भोजन इतनी तेजी से डेढ़ दो घंटे में, दो तीन घंटे में डाइजेस्ट हो जाता है।
अब आप कह रहे होंगे कि सर एक तरफ आप बोल रहे हो कि 30 साल लग जाते हैं भोजन को पचने में, एक टाइम के भोजन को पचने में, या 50 साल लग जाते हैं, जबकि दूसरी तरफ आप कह रहे हो कि सुबह हमने खाते हैं, दिन में हमें फिर भूख लग जाती है, यानी कि भोजन पाचन हो गया। तो ऐसा कैसे होता है? तो देखिए, भोजन का पाचन होना भी अपने आप में एक रासायनिक क्रिया ही है और इस क्रिया को ये चलती बहुत मंद है। यदि 37 डिग्री सेंटीग्रेड, जो कि सामान्य मनुष्य के शरीर का ताप होता है, यदि उस ताप पर यह अभिक्रिया घटित हो तो वास्तव में इसको 30 से 50 साल लग जाएंगे। लेकिन ये 2-3 घंटे में इसलिए घटित हो पाती है, इसलिए पूर्ण हो पाती है, ये जो हमारे पाचन की क्रिया है, जो कि हम कह रहे हैं रासायनिक अभिक्रिया है, क्योंकि हमारे शरीर में भी ठीक उसी प्रकार से कुछ उत्प्रेरक मौजूद होते हैं। जैसे कि हमने अपनी पिछली क्लास में विभिन्न रासायनिक अभिक्रियाओं के वेग को प्रभावित करने वाले उत्प्रेरकों के बारे में चर्चा की थी। आपको ध्यान हो, हमने वहां कहा था कि यदि नाइट्रोजन की हाइड्रोजन से क्रिया कराई जाए तो हमें अमोनिया प्राप्त हो जाती है और इस अभिक्रिया को तेज करने के लिए हम इसमें डाल देते हैं आयरन, यानी कि Fe। और आयरन भी हम कहते हैं, आयरन भी यदि प्रवर्धक यूज किया जाए कि आयरन भी अपना काम और अच्छी तरीके से किया जाए, तो वहां पर हम उत्प्रेरक प्रवर्धक के रूप में मोलिब्डेनम का इस्तेमाल करते थे। तो जिस प्रकार से वो घटना, वो अभिक्रिया को घटित होने के लिए, उसकी अभिक्रिया को तेज करने के लिए हम वहां पर आयरन डाल देते थे, तो ठीक उसी प्रकार से हमारा शरीर भी विभिन्न रासायनिक अभिक्रियाओं को घटित करने के लिए कुछ उत्प्रेरकों का इस्तेमाल करता है। हमारे शरीर में जो रासायनिक अभिक्रियाएं घटित होती हैं उन रासायनिक अभिक्रियाओं को सामान्यतः हम जैव रासायनिक अभिक्रियाएं कहते हैं। और इन जैव रासायनिक अभिक्रियाओं को हम कह सकते हैं, इनके रासायनिक अभिक्रियाओं को घटित होने के लिए, इनका वेग को बढ़ाने के लिए जिन उत्प्रेरकों का इस्तेमाल किया जाता है उसे कहते हैं जैव रसायन उत्प्रेरक। और इस घटना को कि हमारे शरीर के अंदर विभिन्न रासायनिक अभिक्रियाएं तेजी से घटित हो पाएं उत्प्रेरक के प्रभाव से, इस घटना को हम कहते हैं उत्प्रेरण। और वो क्योंकि हमारे शरीर के अंदर हो रही है और वो अभिक्रियाएं कौन सी हैं, जैव रसायन अभिक्रियाएं हैं, इसलिए इस प्रकार की घटना को कहते हैं जैव रसायन उत्प्रेरण। तो मुझे लग रहा है इतनी बात आपको समझ में आ गई होगी। पहले एक बार जैव रसायन उत्प्रेरण की या उत्प्रेरक की हम परिभाषा लिखते हैं, फिर इसे और डिटेल में एक्सप्लेन करते हैं। तो हमने कहा जीवों में, जीवों में, जीवों के शरीर में लिख लेते हैं, जीवों के शरीर में भी, शरीर में भी विभिन्न रासायनिक, रासायनिक अभिक्रियाएं, अभिक्रियाएं घटित होती हैं, घटित होती हैं, जिसके द्वारा, जिसके द्वारा शरीर को, शरीर को विभिन्न, पोषक तत्व प्राप्त होते हैं, पोषक तत्व प्राप्त होते हैं, होते हैं। साथ ही, साथ ही जीवों का शरीर, जीवों का शरीर सुचारू रूप से कार्य करता है, सुचारू रूप से कार्य करता है, कार्य करता है। तो पहले इस बात को समझते हैं। हमने कहा जीवों के शरीर में भी रासायनिक अभिक्रियाएं घटित होती हैं और उनके द्वारा मानव शरीर को या कोई भी जीव हो उसको पोषक तत्व प्राप्त होते हैं। और केवल ये जीवों में नहीं होती, ये पेड़ पौधों में भी होती है। तो जीवों एवं पेड़ पौधों, जीवों एवं वनस्पतियों लिख देते हैं, वनस्पतियों, जीवों के शरीर एवं वनस्पतियों में ऐसे लिख देते हैं, यहां ऊपर कर दिया हमने। तो जीवों के शरीर और साथ में एवं वनस्पतियों में भी विभिन्न प्रकार की रासायनिक अभिक्रिया होती है जो कि हमारे शरीर को पोषक तत्व प्रदान करती है। विभिन्न रासायनिक अभिक्रिया विभिन्न शरीर की प्रक्रियाओं के लिए आवश्यक होती है। अब एक इसका एक छोटा सा एग्जाम्पल आपको देता हूं। आपने देखा होगा हमारी जो पलकें होती हैं वो एक मिनट में कई बार ऐसे ऐसे आंखों की पलकें झपझप झपझप करती रहती है। एक बहुत छोटी सी घटना है प्यारे बच्चों, यदि ये नेत्र थोड़ी थोड़ी देर बाद ऐसे न झपकें तो हमारे नेत्रों में एक जो मॉइस्चराइजर होता है, एक जो नमी होती है, वो नहीं बन पाएगी। यदि नेत्रों को खुला छोड़ दिया जाए थोड़ी देर तक, दो चार घंटों तक, तो हमारे नेत्रों के ऊपर हम कह सकते हैं जो एक लेयर है पतली सी, जिसे आप कह सकते हैं जिसके द्वारा वो नमी नम रहती हैं, वो लेयर क्या हो जाएगी, वेपराइज हो जाएगी। और वेपराइज हो जाएगी तो नेत्र क्या हो जाएंगे, नेत्रों का ऊपर का हिस्सा बिल्कुल ड्राई हो जाएगा। तो वो हमारे नेत्रों को क्या कर देगा, खराब कर देगा। तो एक छोटी सी क्रिया है पलकों का झपकना, यह हमारी शारीरिक प्रक्रियाओं से ही क्या है, संबंधित है। अब हमारे नेत्रों पे आपने देखा होगा कभी-कभी आंखों से पानी निकलता है, तो वह भी हम कह सकते हैं एक कुछ विभिन्न जैव रासायनिक अभिक्रियाओं के द्वारा ही संभव है। तो शरीर की छोटी से छोटी आवश्यकता जो कि हम कहते हैं कि यदि थोड़ी सी परिवर्तित हो जाए तो वह जटिल समस्याओं में क्या हो जाती, परिवर्तित हो जाती है। उसके कारण हमारे शरीर में बहुत बड़े-बड़े दोष उत्पन्न होने शुरू हो जाते हैं। तो इन सब चीजों को संतुलित करने के लिए विभिन्न रासायनिक अभिक्रियाएं घटित होती हैं, उनसे विभिन्न प्रकार के हम कह सकते हैं प्रोडक्ट निकलते हैं और उन प्रोडक्ट हमारे शरीर के विभिन्न अंगों को, हमारे विभिन्न कार्य क्रियाओं को क्या करते हैं, संपादित करते हैं, संपादित करने में हेल्प करते हैं, हम ये कहते हैं।
तो अब बात यह आ रही है यहां पर कि हमने यह तो समझ लिया कि जीवों एवं वनस्पतियों में विभिन्न रासायनिक अभिक्रियाएं जो घटित होती हैं, जिससे शरीर को विभिन्न पोषक तत्व प्राप्त होते हैं, शरीर सुचारू रूप से क्या करता है, कार्य करता है। ऐसी रासायनिक अभिक्रियाओं को, ऐसी रासायनिक, रासायनिक अभिक्रियाओं को, को जैव रासायनिक अभिक्रिया, अभिक्रिया कहते हैं तथा इन जैव रासायनिक, जैव रासायनिक अभिक्रियाओं, अभिक्रियाओं के वेग को, के वेग को प्रभावित करने वाले कारक, प्रभावित, प्रभावित करने वाले जो इनको प्रभावित करेंगे, अभिक्रिया के वेग को प्रभावित करेंगे, प्रभावित करने वाले उत्प्रेरकों को, उत्प्रेरकों को जैव रासायनिक, जैव रासायनिक उत्प्रेरक कहते हैं, उत्प्रेरक कहते हैं। और जो जैव रासायनिक उत्प्रेरकों के द्वारा विभिन्न जैव रासायनिक अभिक्रियाओं के वेग को प्रभावित करने वाली जो घटना होती है, उस घटना को हम कहते हैं जैव रासायनिक उत्प्रेरण। और क्या कहते हैं? उत्प्रेरक कहते हैं। तथा इस घटना को, इस घटना को जैव रासायनिक उत्प्रेरण कहते हैं, उत्प्रेरण कहते हैं। तो मुझे लग रहा है अब आपको जैव रासायनिक उत्प्रेरण समझ में आ गया होगा। और जैव रासायनिक उत्प्रेरकों को ही हम क्या कहते हैं, एंजाइम्स कहते हैं। ध्यान रखिएगा यहां इंपॉर्टेंट बात, क्या कहा हमने, जैव रासायनिक उत्प्रेरकों, उत्प्रेरकों को ही एंजाइम्स, एंजाइम कहते हैं। तथा इन एंजाइमों के द्वारा जो उत्प्रेरण की घटना घटित होती है उसे हम एंजाइम उत्प्रेरण कहते हैं, जो कि हमारा हो गया टॉपिक। तो अब आपको दोनों शब्द समझ में आ गए होंगे। एंजाइम्स क्या होते हैं?
विभिन्न जीवों में, और जीवों के साथ वो वनस्पति भी है, आपको पता है वनस्पतियों में भी क्या होता है, वनस्पति भी विभिन्न अपने भीतर विभिन्न रासायनिक अभिक्रिया घटित होती है। अब खुद ही देखिए किस प्रकार सूर्य के प्रकाश में क्या होते हैं, पेड़ पौधे अपना भोजन तैयार करते हैं, किस प्रकार जड़ों से वो क्या कर लेते हैं, जल को खींचते हैं, किस प्रकार उनमें हम कह सकते हैं फूल आते हैं, अंकुर आते हैं, उसके अलावा उसके साथ ही हम कह सकते हैं किसका निर्माण होता है, फलों का निर्माण होता है। और बहुत से पेड़ ऐसे हैं उनको यदि कटें काटें तो वहां से कुछ निकलता है, रसायन भी टाइप के निकल जाते हैं। आपने देखा होगा यदि गोंद वाला जो पेड़ होता है यदि उसको थोड़ी कटिंग करी जाए तो वहां से गोंद निकलना शुरू हो जाता है। तो ये विभिन्न प्रकार के हम कह सकते हैं रसायन ही तो हैं। तो जो जीवों में और वनस्पतियों में विभिन्न जैव रासायनिक अभिक्रियाओं को घटित करने के लिए, जैव रासायनिक अभिक्रियाओं के वेग को प्रभावित करने के लिए जिन उत्प्रेरकों का इस्तेमाल किया जाता है उन उत्प्रेरकों को एंजाइम्स कहते हैं, पहली बात। और एंजाइम्स के द्वारा या जैव रासायनिक उत्प्रेरकों के द्वारा विभिन्न जैव रासायनिक अभिक्रियाओं के वेग को जो बढ़ाते हैं, प्रभावित करते हैं, उस घटना को हम क्या कहते हैं, एंजाइम उत्प्रेरण कहते हैं। तो मुझे लगता है यहां पर यह बात आपको क्लियर होगी। अब बात आती है कि आखिर ये चीजें होती क्या हैं, जो जैव, जो हम कह रहे हैं एंजाइम्स हैं, ये होते क्या हैं। तो कुछ चीजों का आपको ध्यान रखना है। जो एंजाइम्स हैं, एंजाइम यह हमारे होते हैं जटिल नाइट्रोजनी कार्बनिक यौगिक, जटिल नाइट्रोजनी कार्बनिक यौगिक होते हैं, यौगिक होते हैं, पहली बात। दूसरी बात, ये जो यौगिक होते हैं इसमें अणु किस प्रकार के होते हैं, तो इस बात का भी ध्यान दीजिएगा। इसमें बड़े द्रव्यमान के, बड़े द्रव्यमान के, द्रव्यमान के अणु होते हैं। अर्थात जो जटिल कार्बनिक यौगिक है, जटिल नाइट्रोजन कार्बनिक यौगिक है, इसके अणु जो होते हैं वो बड़े होते हैं, मतलब उनके साइज बड़ा होता है, तथा वो एक प्रकार से प्रो, प्रोटॉन के अणु होते हैं, प्रोटॉन अणु होते हैं। तो चाहे तो यहां पर इसमें लिख लीजिए बड़े द्रव्यमान के प्रोटीन अणु होते हैं, ऐसे भी लिख लीजिए, प्रोटीन अणु होते हैं, अणु होते हैं। तीसरी बात, जीवों में जो एंजाइम्स पाए जाते हैं उनकी संख्या तीन हजार से भी ज्यादा होती है। तो तीसरी बात, जीवों में तीन हजार से अधिक अधिक एंजाइम्स पाए जाते हैं, एंजाइम पाए जाते हैं।
तीन हज़ार से अधिक एंजाइम्स पाए जाते हैं। पर खास बात क्या है, एक एंजाइम्स केवल एक ही काम करेगा, एक ही रासायनिक अभिक्रिया के वेग को प्रभावित करेगा, वो एक से अधिक रासायनिक अभिक्रियाओं को वेग को प्रभावित करने वाला नहीं है। यह भी बात आपको ध्यान रखनी है। तो प्यारे बच्चों, इतनी चीजों से आपको यह स्पष्ट हो गया होगा कि आखिर एंजाइम उत्प्रेरण क्या होता है। अब हमने यहां पर यह तो कह दिया कि ये विभिन्न जो शरीर के भीतर विभिन्न जैव रासायनिक अभिक्रियाएं होती हैं उनके वेग को प्रभावित करते हैं। अब यदि हम कुछ एग्जाम्पल्स के द्वारा इसको समझें, और एक और बात यह है कि केवल ये जीवों के शरीर में ही नहीं रहता, बहुत से ऐसे एंजाइम्स हैं जिनको कि लेबोरेटरी में बनाया जा सकता है। तो यदि हम एग्जाम्पल्स रखें इसके, तो एक एग्जाम्पल रखते हैं, जैसे हमारे पास होता है शर्करा। शर्करा को जब ब्रेकअप किया जाता है, वो टूटती है किसी एंजाइम्स, एंजाइम्स की उपस्थिति में, तो हम कहते हैं उससे आपका ग्लूकोज तथा फ्रक्टोज, ये दो चीजें तैयार होती है। तो लिखते हैं, जैसे हमने कहा C twelve H twenty two O eleven, इसको यदि जल के साथ क्रिया कराई जाए तो ये टूट जाएंगे किसके पदों में, C six H twelve O six plus C six H twelve O six. ये क्या चीज है? यह हमारा, हम जानते हैं ये हमारे पास होती है शर्करा, ये तो आप जानते हैं, ये तो जल होता है। ये हमारे पास एक होता है ग्लूकोज और एक हमारे पास होता है फ्रक्टोज, इसमें टूट जाता है। और ये सारे एक्वस सॉल्यूशन है, यानी कि जलीय विलयन है। दूसरी बात, जब कोई एंजाइम्स जल के साथ मिलता है, मिक्सअप होता है, तो वो एक कोलाइडी विलयन का निर्माण करता है। ये बात भी ध्यान रख लेना, यहीं पर स्टार लगा के लिख लेता हूं मैं कि एंजाइम्स जल से मिलकर कोलाइडी विलयन बनाते हैं, विलयन बनाते हैं। अब आप कहोगे सर ये कोलाइडी विलयन क्या होता है? तो कोलाइडी विलयन बेटा एक, हम कह सकते हैं कि विलयन का ही एक अलग प्रकार है। आपने देखा होगा कि कुछ चीजें ऐसी होती हैं जो थोड़ी सी जैसे तरल होते हैं ना, बिल्कुल जैसे जल हो गया या ऑयल हो गए, उनसे भी थोड़े से अधिक गाढ़े से होते हैं, तो उनको हम कोलाइडी विलयन कहते हैं। जैसे एक सिंपल सा एग्जांपल है, जैसे आपके पास गोंद होता है, वो अपने आप एक कोलाइडी विलयन की तरह है। या आप क्या कर सकते हो, थोड़ा सा आटा लीजिए, उसमें पानी डाल दीजिए, तो उसको यदि थोड़ा सा मिला लेंगे तो उससे जो मिलकर के जो चीज बनती है वो कोलाइडी विलयन है। कुछ बच्चे कह रहे होंगे सर हम तो घर पे रोटी बनाने के लिए आटा भी गूंदते हैं, तो क्या कोलाइडी विलयन है? हम कहेंगे हाँ वो भी कोलाइडी विलयन है। तो इस प्रकार से हम क्या कर सकते हैं, इसको समझ सकते हैं। अब हम कह रहे थे शर्करा जब जल के साथ मिलती है तो ग्लूकोज तथा फ्रक्टोज का निर्माण होता है, और यह अभिक्रिया बहुत हम कह सकते हैं लंबी चली जाए यदि इसमें क्या हो, कोई एंजाइम्स न हो। तो इसमें जो एंजाइम्स यूज होता है उस एंजाइम्स को हम कहते हैं इन्वर्टेज, इन्वर्टेज।
और ये हमारे पास क्या है, एक एंजाइम है। एंजाइम मैंने बता दिया, जो जैव रासायनिक उत्प्रेरक है उसी को एंजाइम कहते हैं। तो ये इन्वर्टेज जो हमारा एंजाइम्स है, इसकी उपस्थिति में शर्करा जल के साथ मिलकर के ग्लूकोज तथा फ्रक्टोज का निर्माण करती है। केवल बात यही तक नहीं आती, यह जो ग्लूकोज होती है जिसको हम यहां पर लिखते हैं C six, C six H twelve O six, यह भी क्या करती है, एक जिसे हम कहेंगे एंजाइम्स, एक एंजाइम्स की उपस्थिति में यह फिर से ब्रेकअप हो जाता है एथिल अल्कोहल में, यानी कि C two H five O H plus carbon dioxide में C O two, carbon dioxide में क्या हो जाता है, कन्वर्ट हो जाता है। अब थोड़ी सी समीकरण को संतुलित करने वाली बात है, तो यहां पर हम यदि टू लगा दें और यहां पर भी टू लगा दें तो मुझे लग रहा है ये समीकरण क्या हो जाएगी, संतुलित हो जाएगी। अब आप देखिए कार्बन के दो और दो चार और दो छह हो गए, हाइड्रोजन के कितने हो गए, पांच दूनी दस और दो बारह हो गए, ऑक्सीजन के छह हैं तो कितने आ जाएंगे, दो दूनी चार और पांच छह। ये समीकरण संतुलित हो गई। इस अभिक्रिया को घटित करने के लिए जो हम उत्प्रेरक का इस्तेमाल करेंगे, एंजाइम्स का इस्तेमाल होता है, इसको तेजी से घटित करने के लिए उसे कहते हैं जाइमेज, उसको नाम देते हैं जाइमेज। ये क्या है, एक उत्प्रेरक है। ये भी हो गया। इसके अलावा जैसे एक एग्जांपल हमने ये दे दिया, दूसरा ये दे दिया, इसके अलावा आपने घरों में देखा होगा, आप मैक्सिमम गर्मियों के समय में दूध को जमा करके दही बना लेते हैं। तो दूध से दही भी जब बनती है तो वह भी एक हम कह सकते हैं एंजाइम की हेल्प से बहुत तेजी से निर्माण होता है उसका। और क्या होता है, दूध से हमने कहा किसका निर्माण हो रहा है, दही का निर्माण हो रहा है। और इसमें जो एंजाइम्स यूज होता है उसको कहते हैं लैक्टोबैसिलस। तो क्या कहा हमने, इसमें एंजाइम्स क्या है, लैक्टोबैसिलस। ये हमारा क्या करता है, एंजाइम का काम करता है, यानी कि उत्प्रेरक का काम करेगा। तो इस प्रकार से प्यारे बच्चों हम क्या समझ सकते हैं, एंजाइम उत्प्रेरण क्या होता है यह हमने समझा। साथ ही हमने यह समझा कि एंजाइम उत्प्रेरण जो होता है, एक तो यह है कि वो चीज क्या है, तो हमने कहा जैव रासायनिक अभिक्रियाओं को विभिन्न जीवों में जैव रासायनिक अभिक्रियाओं को की गति को प्रभावित करने वाले जो उत्प्रेरक होता है उसे हम कह देते हैं एंजाइम्स। और एंजाइम्स के द्वारा जैव रासायनिक अभिक्रियाओं की घटना को तेज करने के लिए, अभिक्रियाओं की गति को बढ़ाने के लिए जो हम एंजाइम यूज कर रहे हैं और ये जो घटना घटित हो रही है इसे हम कहते हैं उत्प्रेरण। तो पूरी घटना को एंजाइम्स के द्वारा जैव रासायनिक अभिक्रियाओं की गति को बढ़ाने वाली जो घटना है उसे कहेंगे एंजाइम उत्प्रेरण। साथ ही हमने आपके सामने ये कुछ एग्जाम्पल भी रखे। तो मुझे लगता है ये चीजें काफी आसान हैं, आपको अच्छे से समझ में आ गई होगी। NCERT में कुछ और एग्जाम्पल भी दिए हुए हैं, आप चाहें तो उनको भी कर सकते हैं। तो आप इसे नोट कीजिए, फिर हम आगे कंटिन्यू करेंगे। तो प्यारे बच्चों, अभी हमने एंजाइम उत्प्रेरण को समझ लिया। अब हमारा जो अगला टॉपिक है वह है एंजाइम उत्प्रेरण के अभिलक्षण। कि जो एंजाइम उत्प्रेरण है उनकी क्या-क्या खास बातें हैं, उनकी क्या अभिलक्षण है। तो इसमें सबसे पहला हम लेते हैं जिसे हम कहते हैं सर्वोत्तम दक्षता। सर्वोत्तम दक्षता, सर्वोत्तम दक्षता क्या होती है आपको पता है। उत्प्रेरक का काम है किसी भी रासायनिक अभिक्रिया के वेग को प्रभावित करना, और प्रभावित का अर्थ है कि यदि अभिक्रिया का वेग बढ़ा रही है तो वो कितनी तेजी से बढ़ाएगी, और यदि घटा रही है तो कितनी तेजी से घटाएगी। सामान्यतः मानव शरीर में जितने भी मैक्सिमम एंजाइम्स जो होते हैं वह क्या करते हैं, अभिक्रिया के वेग को बढ़ाते ही हैं। तो अब सर्वोत्तम दक्षता क्या है? वह उत्प्रेरक की दक्षता सबसे ज्यादा मानी जाती है जिसकी कम मात्रा अभिक्रिया के वेग को तेजी से बढ़ा दे, बहुत तेज कर दे, तो उसे हम कहते हैं उसकी दक्षता बहुत अच्छी है। तो इस मामले में देखा जाए तो जो हमारे एंजाइम्स होते हैं, जैव रासायनिक उत्प्रेरक होते हैं, उनकी दक्षता जितने भी ज्ञात हम कह सकते हैं उत्प्रेरक है सामान्यतः उनकी तुलना में सर्वाधिक होती है। यानी कि हम कह सकते हैं जो एंजाइम्स है या जिसे हम जैव रासायनिक उत्प्रेरक कह रहे हैं, उससे बढ़िया उत्प्रेरक नहीं मिलते हमें। और ऐसा क्यों कह रहे हैं? क्योंकि एक जो एंजाइम्स है, एंजाइम्स का एक जो अणु है वह जैव रासायनिक अभिक्रियाओं में 10 लाख अणुओं का प्रति मिनट क्या कर लेता है, उसका विघटन कर लेता है, उसको तोड़ देता है। तो यह क्या है, इसकी दक्षता को प्रदर्शित करता है। तो हम इस बात को लिख लेते हैं। हमने कहा एंजाइम्स ज्ञात उत्प्रेरकों में, उत्प्रेरकों में सर्वाधिक, सर्वाधिक दक्षता रखते हैं, दक्षता रखते हैं। इनकी सूक्ष्म मात्रा भी, सूक्ष्म मात्रा भी अभिक्रिया के वेग को, अभिक्रिया के वेग को अत्यधिक, अत्यधिक बढ़ा देती है, बढ़ा देती है। तो पहली बात तो प्यारे बच्चों ये आ गई सर्वोत्तम दक्षता। दूसरा इसमें जो आता है वह आता है कि जो प्रत्येक एंजाइम्स होता है वह एंजाइम्स एक ही रासायनिक अभिक्रिया के वेग को बढ़ाता है। ऐसा नहीं कि एक एंजाइम्स एक से अधिक अभिक्रियाओं के वेग को बढ़ा दे। तो दूसरा हम लिख रहे हैं एक एंजाइम्स, एक एंजाइम केवल एक ही जैव रासायनिक, केवल एक ही जैव रासायनिक अभिक्रिया के, अभिक्रिया के वेग को बढ़ाता है, वेग को बढ़ाता है। इसे ही उच्च विशिष्टता, विशिष्टता प्रकृति कहते हैं, प्रकृति कहते हैं। एंजाइम्स की उच्च विशिष्टता प्रकृति का अर्थ है कि वह केवल एक ही अभिक्रिया को प्रभावित करता है, एक ही अभिक्रिया के वेग को, एक से अधिक। ऐसे नहीं कि एक एंजाइम्स एक पाचन में भी काम कर रहा है और दूसरा शरीर के किसी अन्य रासायनिक अभिक्रिया में भी काम कर रहा है, ये दो दो काम नहीं होते, एक एंजाइम्स एक ही काम करे। तीसरी यदि बात करी जाए तो तीसरे नंबर पर हमारी जो आती है वह आता है हमारा, जिसे हम कहते हैं इष्टतम, इष्टतम ताप। जो एंजाइम्स होता है उसकी खास बात क्या होती है कि वह एक, उसकी एक हम कह सकते हैं ताप की एक टेम्परेचर की रेंज है कि इस टेम्परेचर के अंतर्गत वह क्या करेगा, जो उत्प्रेरण का जो काम करेगा वो बेस्ट करेगा, सबसे अच्छा करेगा। और यह जो ताप, आप जानते हैं हमारे मानव शरीर का जो ताप होता है वो लगभग सैंतीस डिग्री सेंटीग्रेड के लगभग होता है, यानी कि लगभग नियर अबाउट हम कह सकते हैं तीन सौ दस हमारा केल्विन में यदि कहा जाए उसके लगभग होता है। तो इसकी भी जो रेंज होती है वो लगभग दो सौ अट्ठानवे से तीन सौ दस के लगभग ही होती है। तो हम लिखते हैं यह एंजाइम दो सौ अट्ठानवे केल्विन से दो तीन सौ दस केल्विन के मध्य अपना सर्वोत्तम, सर्वोत्तम प्रदर्शन करते हैं, सर्वोत्तम प्रदर्शन करते हैं। और सर्वोत्तम प्रदर्शन का क्या अर्थ हुआ बच्चों? इसका अर्थ है अभिक्रिया के वेग को सबसे ज्यादा यदि बढ़ाएंगे तो इस टेम्परेचर के अंतर्गत बढ़ाते हैं। यदि टेम्परेचर ज्यादा हो जाए तो भी एंजाइम्स अपने काम करना थोड़ा सा कम कर देंगे। यदि टेम्परेचर कम हो जाए तो भी एंजाइम्स अपना जो काम कर रहे हैं वो क्या कर देंगे, थोड़ा स्लो कर देंगे। तो जो ये टेम्परेचर का बैंड है दो सौ अट्ठानवे से लेकर के दो सौ अट्ठानवे से 310, इसके बीच में ये बेस्ट काम करते हैं। ये अभिक्रिया के वेग को बहुत तेज बढ़ा देते हैं। लेकिन यदि टेम्परेचर दो सौ अट्ठानवे से कम हो या तीन सौ ज्यादा, 310 से ज्यादा हो तो क्या करते हैं, ये अभिक्रिया के वेग को उसी हिसाब से क्या कर देते हैं, धीरे धीरे कम करते चले जाते हैं जितना आप इस बैंड से दूर जाएंगे। आपने देखा होगा कभी कि यदि आप कभी रात को भोजन करके कभी सोएं, यदि प्रॉपर तरीके से आपने सर्दियों के समय में, अ, कह सकते हैं कि हमने कपड़े ओढ़े हुए हैं और ठंड नहीं लगी है तो सुबह आप देखेंगे आप स्वस्थ रहेंगे। लेकिन यदि आपने क्या करा कि रात को आपको किसी तरीके से ठंड लग गई, ज़्यादा ठंडे में चले गए, तो आपने देखा होगा सबसे पहली जो प्रॉब्लम आती है वो आती है हमारा खाना ही डाइजेस्ट नहीं होता। तो बॉडी का टेम्परेचर भी हमें मेंटेन करके रखना पड़ता है, जिसके कारण हमारे अंदर की जैव रासायनिक अभिक्रियाएं क्या हो, आसानी से तेजी से घटित हो, क्योंकि उनको कितने टेम्परेचर चाहिए, दो सौ अट्ठानवे से 310 केल्विन के बीच उनके लिए बेस्ट है टेम्परेचर। तो तीसरा ये हो गया। चौथे में देखें, चौथा आता है इष्टतम पीएच। इष्टतम पीएच का क्या अर्थ हुआ? हम जानते हैं हमारे शरीर में जो हमारा ब्लड है इसकी एक पीएच वैल्यू होती है, या जो भी कोई भी एक सॉल्यूशन होता है, कोई भी रासायनिक, अ, विलयन होता है, उसकी एक क्या होती है, पीएच वैल्यू होती है। तो जो इष्टतम पीएच है एंजाइम्स की वो है 5 से 7 के मध्य। इसका अर्थ है एंजाइम्स, एंजाइम 5 से 7 पीएच के मध्य सर्वोत्तम कार्य करते हैं, सर्वोत्तम कार्य करते हैं। और यदि पीएच का मान 5 से कम हो या 7 से ज्यादा हो जाए तो हम वह पहले की तरह बोल सकते हैं कि यह एंजाइम्स की जो हम कह सकते हैं दक्षता है, जो क्वालिटी है, वो धीरे-धीरे घट जाएगी, ये उतनी तेजी से काम नहीं करेंगे, ऐसा कह सकते हैं। चौथे के बाद हमारा पांचवा आ गया, जिसे हम कहते हैं, जैसे हमने देखा होगा कि सक्रियता की बात करें या सह एंजाइम्स की बात करें, सक्रियता या सह एंजाइम्स का अर्थ है कि एंजाइम्स को, एंजाइम्स के हम कह सकते हैं प्रभाव को बढ़ाने के लिए हम सह एंजाइम्स का उपयोग करते हैं। तो लिखते हैं सक्रियता या सह एंजाइम्स, सह एंजाइम्स लिख लेते हैं, वो ज्यादा अच्छा रहेगा। लिखते हैं सह एंजाइम का प्रभाव। हमने कहा सह एंजाइम्स क्या है? वह तत्व जो कि एंजाइमों के लिए सहायक का कार्य करें। और एंजाइम का काम क्या है? वह उत्प्रेरक की तरह कार्य करते हैं, अभिक्रिया के वेग को बढ़ा रहे हैं। तो वे सारे तत्व जो एंजाइम्स में इस कार्य में उसका सहयोग करते हैं उसे हम कहते हैं सह एंजाइम्स। और तो सह एंजाइम्स से क्या होगा? अभिक्रिया का वेग बढ़ जाता है। तो लिखते हैं सह एंजाइम के द्वारा जैव रासायनिक अभिक्रियाओं, अभिक्रियाओं के वेग बढ़ जाते हैं, बढ़ जाते हैं। और ऐसे कौन-कौन से होते हैं इसके एग्जाम्पल में ले सकते हैं। यदि एंजाइम्स में थोड़ा सा अप्रोटीन मिला दिया जाए तो हमने कहते हैं एंजाइम में थोड़ा सा अप्रोटीन, थोड़ा सा अप्रोटीन यह कार्य कर देता है, कर देता है। इसके अलावा जो हम कह सकते हैं अप्रोटीन में क्या-क्या, जो हमारे धात्विक आयन हैं वो इस श्रेणी में आते हैं। एग्जाम्पल में हम लिख लेते हैं धात्विक आयन। धात्विक आयन क्या आएंगे? इस श्रेणी में आएंगे। जैसे हम लिख सकते हैं Na प्लस, इसके अलावा लिख लें मैंगनीज टू प्लस। ये सारे के सारे हमारे क्या है, यदि एंजाइम्स में थोड़ा सा ये मिला दिया जाए, ये कहीं से मिल जाए तो क्या होगा, ये जैव रासायनिक अभिक्रियाओं का वेग बढ़ जाएगा। तो इस प्रकार से प्यारे बच्चों हम क्या कर सकते हैं, एंजाइम्स उत्प्रेरण के अभिलक्षणों को समझ सकते हैं। अब हम यहां से अगला टॉपिक समझते हैं NCERT का, जो कि हमारे पास आता है एंजाइम उत्प्रेरण की क्रियाविधि। अगला है एंजाइम उत्प्रेरण की क्रियाविधि। क्रियाविधि देखिए, जो एंजाइम होते हैं ना, उनके पृष्ठ पर छोटे-छोटे रंध्र या छिद्र होते हैं, जिसे हम कोटर कह सकते हैं। तो यदि मैं कहूं ये मेरे पास एक एंजाइम है, ये एंजाइम है, तो इसके पृष्ठ पर हम यहां पर बना लेते हैं, एक पर्टिकुलर शेप बना लेते हैं। हमने कहा ऐसे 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 ऐसे। ये क्या है, एक कोटर है। ये क्या है, एक, हमने कहा ये एक कोटर है। कोटर यानी कि एक छिद्र। अब इसकी खास बात क्या है, इसका एक पर्टिकुलर साइज है। ये क्या है, एंजाइम।
एंजाइम। तो इसमें एक ऊपर क्या है, कोटर। जब इसमें हम कह सकते हैं कोई एक रासायनिक अभिक्रिया घटित होने में जब कोई अणु इसके भीतर प्रवेश करता है तो यह क्या करते हैं, उसको ब्रेकअप कर देते हैं, यानी कि उसको यौगिक में परिवर्तित, सॉरी प्रोडक्ट में, उत्पाद में परिवर्तित कर देते हैं। तो हमने कहा इसके साथ यदि हम इस तरीके का एक ऐसे करके जोड़ दिया जाए तो ये कैसे बन जाएगा, ये इस प्रकार से बनेगा। देखिए एंजाइम्स तो मैं ऐसे ही बना रहा हूं, ऐसे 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 ऐसे, और इसमें क्या फिट हो गया, ये वाला फिट हो गया। हम ये ऐसे है तो इसको भी ऐसे ही बनाना पड़ेगा प्यारे बच्चों, इसको भी ऐसे बना लीजिए, यहां पर ऐसे। अब इसमें ये फिट करना है हमें, तो ये इसमें ये फिट हो गया, देखिए ये। तो ये क्या चीज थी, ये एंजाइम्स था, और ये हमारा क्या था, यौगिक का अणु, यौगिक अणु। जो रासायनिक अभिक्रिया हैं उनमें जो यौगिक है उसका अणु इस प्रकार से। अब एंजाइम के इस कोटर में वह अणु फिट हो गया। जब यह फिट होता है तो इससे क्या होता है, एंजाइम तो ऐसा का ऐसा रह जाएगा, एंजाइम तो हमने कहा ऐसा का ऐसा रह जाएगा, और ये जो कोटर होता है हमारा ये दो हिस्सों में टूट जाता है, सॉरी ये जो यौगिक अणु होता है ये दो हिस्सों में टूट जाएगा। ये इतना अणु ऊपर हो गया और नीचे इतना अणु नीचे की ओर हो गया, तो ये जो अणु है ये दो हिस्सों में टूट गया। और यह हमारी एंजाइम उत्प्रेरण की क्रियाविधि है। हमने आपको स्टार्टिंग में कहा था कि लगभग 3000 से ज्यादा जो जीव पदार्थ हैं उनमें 3000 से ज्यादा एंजाइम्स पाए जाते हैं, और हर एक रासायनिक जैव रासायनिक अभिक्रिया के लिए केवल एक ही एंजाइम काम करता है। ऐसा नहीं है कि कोई एक एंजाइम दो एक से अधिक रासायनिक अभिक्रियाओं को प्रभावित करे, जैव रासायनिक अभिक्रियाओं को। वो इसलिए है क्योंकि हर एंजाइम्स का हम कह सकते हैं यहां पर जो कोटर है उसका आकृति अलग-अलग है। ये इसके लिए फिक्स है कि ये किसी एक रासायनिक अभिक्रिया में हम कह सकते हैं भाग लेने वाले अणु को ही अपने अंदर लॉक कर सकता है। ये ठीक वैसे ही है जैसे हम कहते हैं एक ताला है और एक चाबी है। तो ताला क्या है, जैसे ये एंजाइम है। चाबी क्या है, जैसे यौगिक अणु है, किसी रासायनिक अभिक्रिया के यौगिक का अणु है। अब ये इसमें जब फिट होता है इस कोटर में तो यह एंजाइम क्या कर देता है, इस यौगिक अणु को ब्रेकअप कर देता है, यानी कि इसको प्रोडक्ट में बदल देता है। यहां पर क्या बन गया, ये उत्पाद, ये उत्पाद तैयार हो गया और ये एंजाइम अलग रह गया। ये क्या है, एंजाइम ये अलग जैसा शुरू में था वैसे ही हमें यह प्राप्त हो गया, लेकिन ये जो हमारे पास यौगिक अणु था वह क्या हो गया, उत्पाद में परिवर्तित हो गया। और यही हमारी क्या है, एंजाइम उत्प्रेरण की क्रियाविधि है। फिर से बता रहा हूं, ये ठीक वैसे ही कार्य करते हैं जैसे कि एक ताला और चाबी। एंजाइम्स को यदि हम ताला मान लें तो जो यौगिक के अणु होंगे किसी पर्टिकुलर, किसी एक निश्चित रासायनिक अभिक्रिया में भाग लेने वाले जो तत्व के अणु होंगे वो अपने आप में क्या करेंगे, चाबी की भांति व्यवहार करेंगे। और यह चाबी ही केवल एक ताले में लग सकती है। आप जानते हो कि किसी दूसरे चाबी को किसी ताले में डालते हैं तो ताला खुलता नहीं है सामान्यतः, तो हर ताले की अपनी एक अलग चाबी होती है। तो इसी प्रकार हर एंजाइम्स किसी एक रासायनिक अभिक्रिया में भाग लेने वाले अणु को ही क्या करता है, प्रभावित करता है। एक से ज्यादा अणुओं को अलग-अलग रासायनिक अभिक्रिया में भाग लेने वाले अणुओं को प्रभावित नहीं करता। तो मुझे लगता है इतनी बात समझ में आ गई होगी। आप इसे नोट कीजिए, फिर एक छोटी सी एक दो चीजें और हैं, हम उनको फिनिश करते हैं और आज का हमारा काम हो जाएगा पूरा। तो प्यारे बच्चों, अभी हमने एंजाइम उत्प्रेरण को समझा। अब हमारा जो अगला टॉपिक NCERT का वह हमारा है NCERT का 5.2.5, जिसको हम कहते हैं उद्योगों में उत्प्रेरण, कैटालाइज्ड इन इंडस्ट्री। आप जानते हैं कि विभिन्न रासायनिक अभिक्रियाओं को हमने कहा घटित होने में बहुत बड़ा समय लग जाता है, बहुत ज्यादा समय लग जाता है। तो इंडस्ट्री में भी जब किन्हीं केमिकल्स का प्रोडक्शन किया जाता है, किसी रसायनों का हम कह सकते हैं उत्पादन किया जाता है, तो वहां भी अभिक्रिया के वेग को बढ़ाने के लिए उत्प्रेरकों का इस्तेमाल किया जाता है और जिससे वह प्रोडक्ट, वह उत्पाद जल्दी तैयार हो जाते हैं। तो जो NCERT में एक तो एग्जांपल लिए हैं, हम उन्हीं को डिस्कस यहां पर कर रहे हैं। तो पहला उन्होंने दिया है हैबर विधि के द्वारा अमोनिया का निर्माण। सबसे पहला हमारा आता है अमोनिया का निर्माण, अमोनिया का निर्माण। तो अमोनिया का निर्माण आप जानते हैं, ये तो प्रोसेस कई बार हम इसको यूज कर चुके हैं। तो क्या है इसमें, आप जानते हैं H two N two plus H two से हमारा क्या बनता है, एन एच थ्री बनता है। और यदि समीकरण को संतुलित करें तो यहां पर लगा देते हैं टू, यहां पर लगा देते हैं थ्री और यहां पर लगा देते हैं टू। ये हमारा नाइट्रोजन हो गया, ये हमारा हो गया हाइड्रोजन और ये हमारा क्या हो गया, अमोनिया हो गया। तो नीचे आप चाहें तो नाम लिख सकते हैं नाइट्रोजन, हाइड्रोजन और ये हो गया अमोनिया। तीनों ये गैसेस स्टेट में होती हैं, आप चाहें तो ये भी लिख सकते हैं, तीनों गैसीय अवस्था में होती है। पहली बात आप जानते हैं यहां पर जो हम उत्प्रेरक लेते हैं, उत्प्रेरक लिया जाता है आयरन एफ ई। तो हमने कहा उत्प्रेरक, उत्प्रेरक हमारे पास क्या है, एफ ई। और उत्प्रेरक वर्धक, उत्प्रेरक वर्धक हम मोलिब्डेनम लेते हैं यानी कि एम ओ। और यहां पर जो दाब रखा जाता है अभिक्रिया को तेजी से घटित करने के लिए, वो रखा जाता है 200 बार दाब।
ये रखा जाता है। और साथ में हम कहें जो ताप होता है वो लगभग साढ़े सात सौ के लगभग रहता है, लगभग 750 से लेके 773 केल्विन के बीच में क्या रखा जाता है, ताप रखा जाता है। तो इस विधि से, हैबर विधि से अमोनिया तेजी से क्या होती है, बन जाती है। तो मुझे लगता है समझ में आ गया होगा। सेकंड हम कहते हैं जो दूसरा एग्जांपल दिया है वो है नाइट्रिक अम्ल का निर्माण। नाइट्रिक, नाइट्रिक सुधार करें लिखने में, नाइट्रिक अम्ल का उत्पादन, उत्पादन नाइट्रिक अम्ल यानी कि जिसे हम एच एन ओ थ्री कहते हैं, उसका उत्पादन किस प्रकार से होता है। उसके उत्पादन में प्रारंभ में हम क्या करते हैं, अमोनिया की क्रिया करवाते हैं ऑक्सीजन के साथ। तो हमने क्या करा, अमोनिया लिया यानी कि एन एच थ्री और प्लस इसको क्या कर दिया, ऑक्सीजन से क्रिया करा दी, जिससे हमारा बनता है नाइट्रिक ऑक्साइड यानी कि एन ओ, और साथ में हमारा बन जाता है एच टू ओ यानी कि जल बन जाता है। अब दूसरी यदि रिएक्शन लिखें कि इसके बाद क्या होता है, क्योंकि हमें तो एच एन ओ थ्री चाहिए, तो ये एन ओ जो होता है हमारा, ये फिर ऑक्सीजन के साथ क्रिया करता है और यह जो निर्माण करता है नाइट्रोजन डाइऑक्साइड का निर्माण कर लेता है, यानी कि एन ओ टू का निर्माण करता है। तीसरे स्टेप में ये एन ओ टू ये एच टू ओ के साथ क्रिया करता है प्लस ओ टू के साथ क्रिया करता है ऑक्सीजन के साथ, और अब ये क्या बना लेता है, एच एन ओ थ्री बना लेता है। समीकरण को आप संतुलित करना चाहें तो कैसे करेंगे, आप देखिएगा, हमें तो प्रैक्टिस है तो हम ऐसे ही लिख सकते हैं। ये हमारे पास आ जाएगा फोर फाइव फोर सिक्स, ये आ जाता है फोर, फोर भी नहीं आएगा, यहाँ पर आ जाएगा टू जीरो, ये आ गया टू, देखिए क्या सही बैठ रहा है, बिल्कुल सही बैठ गया। और यहाँ पर हमारा आ जाता है फोर और एन ओ टू है, ये एच टू है, ये ओ टू है, ये हमारा इतना आ गया, तो यहाँ पर हमारा आ गया फोर टू इतना, इसके बराबर आ जाएगा। तो इस प्रकार से हम क्या कर सकते हैं, समीकरण को संतुलित कर सकते हैं। यहाँ N O two, N O two plus H two O plus O two से हमारा एच एन ओ थ्री बन जाता है। ध्यान रखिएगा यही हमारा क्या है, नाइट्रिक अम्ल है, यह है नाइट्रिक अम्ल। ये क्या बना था, ये हमारा बना था नाइट्रोजन डाइऑक्साइड, और इसे तो हमने चैप्टर के बीच में भी बताया था, जिसे हम कहते हैं nitric oxide, nitric oxide, nitric oxide. ये तो आप जानते ही हैं, वो ऊपर लिखा हुआ है, ये क्या है, अमोनिया, तो मुझे लगता है सबके नाम आपको अब क्लियर हो गए होंगे। तो इस प्रकार से हम इंडस्ट्री में उत्प्रेरकों का इस्तेमाल करके क्या करते हैं, प्रोडक्टों को जल्दी बनाने की कोशिश करते हैं। अब यहीं पर प्यारे बच्चों NCERT के कुछ प्रश्न दिए हुए हैं मिड एक्सरसाइज के बीच में, जिसे हम पाठ्य निहित प्रश्न करें, थोड़ा सा हम इनको सॉल्व करते हैं। अगला हमारा आता है पाठ्य निहित प्रश्न। तो पहला हमारा जो आ रहा है पाठ्य निहित प्रश्न, ये हमारा है अमोनिया प्राप्त करने के लिए हॉबर प्रक्रम में सीओ को हटाना क्यों आवश्यक है। तो पहला है 5.4, ये कह रहे हैं जो अमोनिया की ये वाली वृद्धि थी, ये यानी कि जिसमें हम N2 plus H two से बना लेते हैं NH3, और इसमें आयरन को उत्प्रेरक के रूप में, मॉलिब्डेनम को उत्प्रेरक वर्धक के रूप में, जबकि इसका दाब 200 बार और टेम्परेचर लगभग आप कह सकते हैं 770 या 773 केल्विन के लगभग रख लेते हैं, इतना ताप रखा जाता है। तो इसमें कोशिश की जाती है कि कार्बन मोनोऑक्साइड ना आए, जैसा कि इसने प्रश्न में कहा है कि इसमें कार्बन मोनोऑक्साइड को हटाना आवश्यक है। अगर हाइड्रोजन के साथ कहीं से इस प्रक्रिया में कार्बन मोनोऑक्साइड आ गई तो कार्बन मोनोऑक्साइड क्या करती है, ये Fe उत्प्रेरक पर विष प्रभाव डालती है, यानी कि उत्प्रेरक के प्रभाव को कम करती है। इसलिए यह कोशिश की जाती है कि इस प्रक्रिया में कहीं से भी कार्बन मोनोऑक्साइड ना आए। तो आंसर लिख लेते हैं, क्योंकि कार्बन मोनोऑक्साइड उत्प्रेरक Fe पर विष प्रभाव, विष प्रभाव डालती है, जिससे उत्प्रेरक का प्रभाव, उत्प्रेरक का प्रभाव कम हो जाता है, कम हो जाता है। तो एक तरफ तो आप जान रहे हैं कि अभिक्रिया तेजी से घटी तो इसलिए आपने उत्प्रेरक यूज किया, यदि गलती से कार्बन मोनोऑक्साइड आ गया तो उत्प्रेरक भी आपका जल्दी से अच्छा काम नहीं करेगा, इसलिए इस बात का ध्यान रखा जाता है। अभिक्रिया को संतुलित करना चाहें तो हम यहां पर लिख लेते हैं, यहां पर लिख लिया थ्री, तो N two plus three H two से टू एन एच थ्री हमारा यहां पर बन गया। सेकंड क्वेश्चन देखें, सेकंड क्वेश्चन हमारा एस्टर के, एस्टर का जल अपघटन प्रारंभ में धीमा तथा कुछ समय पश्चात तीव्र क्यों हो जाता है। देखिए ऐसी अभिक्रियाओं को स्वतः प्रेरित अभिक्रियाएं कहते हैं, क्योंकि कोई अभिक्रिया ऐसी होती है कि जो अभिक्रिया प्रारंभ होती है तो उस समय तो वो अपने सामान्य वेग से होती है, उसकी जो दर होती है वो सामान्य होती है, लेकिन जैसी अभिक्रिया से उत्पाद बनने शुरू होते हैं अभिक्रिया का वेग स्वतः ही बढ़ जाता है। और वो इसलिए बढ़ता है क्योंकि जो उत्पाद बने हैं वह उत्पाद ही बहुत बार रासायनिक अभिक्रियाओं में उत्प्रेरक का कार्य करते हैं।
इसलिए ऐसी घटना घटित होती है। तो इन्होंने कहा है कि एस्टर का जल अपघटन, तो एस्टर का जल अपघटन करते हैं, क्वेश्चन नंबर है 5.5। एस्टर को हम प्रदर्शित करते हैं R C double O R dash, और जल अपघटन करना है तो प्लस क्या हमने ले लिया एच टू ओ। तो इससे क्या बनेगा, इससे जो बनेगा वह हमारा होगा एक तो R C double O H plus R dash O H, तो ये तो क्या बन गया अल्कोहल, और ये हमारा क्या बन जाता है, एक अम्ल बन जाता है। यह अम्ल ही क्या करता है, एक उत्प्रेरक का कार्य करता है, उत्प्रेरक का कार्य करने लग जाता है। तो प्रारंभ में तो यह अभिक्रिया क्या होती है, धीमी, लेकिन अम्ल बनने के बाद यह अभिक्रिया क्या हो जाती है, तीव्र हो जाती है, तेजी से घटित होनी शुरू हो जाती है। तो इसलिए हम कहते हैं कि यह घटना हमारे को दिखाई देती है। अगला प्रश्न देखें, उत्प्रेरण के प्रक्रम में विशोषण की क्या भूमिका है। प्रश्न संख्या है 5.6। उत्प्रेरण में विशोषण की भूमिका, विशोषण की भूमिका। आप विशोषण तो समझते हैं ना, विशोषण क्या होता है? अधिशोषण की विपरीत क्रिया को विशोषण कहा जाता है। और अधिशोषण क्या है? मेरे पास एक ये ठोस है, इस ठोस के पृष्ठ पर जो खांचे हैं उन खांचों पर ऊपर की ओर यहां जो गैस के अणु हैं, ये अणु ये आकर के इन खांचों पर फिट हो जाते हैं। यहां पर आ गए, ये यहां पर आ गया। तो यह किसी गैस के अणुओं का ठोस के पृष्ठ पर आकर के एकत्रित हो जाने की घटना को हम कहते हैं अधिशोषण। और हम जानते हैं जैसे जैसे दाब बढ़ाते हैं वैसे वैसे अधिशोषण की घटना यानी कि गैस के अणुओं का ठोस के पृष्ठ पर जमा होने की घटना, एकत्रित होने की घटना बढ़ती जाती है। और विशोषण इसकी विपरीत क्रिया है। विशोषण का अर्थ है कि यदि आप दाब को कम करेंगे तो जो ये अधिशोषण की घटना हुई है, गैस के अणु इन खांचों में आकर के बैठे हैं, ठोस के पृष्ठ पर सतह पर एकत्रित हुए हैं, दाब घटाने पर ये अणु यहां से निकल करके बाहर चले जाते हैं। तो अणु क्या निकल गए, बाहर निकल गए। और यही घटना क्या कहलाती है, विशोषण कहलाती है, विशोषण। तो अब उत्प्रेरण में विशोषण की क्या भूमिका है? भाई जब उत्प्रेरण की घटना घटित होती है, जैसे भी मैंने आपको इससे पहले एंजाइम्स में भी बताया कि ठोसों के पृष्ठ पर क्या बने होते हैं, कोटर बने हुए होते हैं। और कोटरों में क्या होता है, हम कह सकते हैं जब कोई रासायनिक अभिक्रिया के घटित होने वाले अणु उन कोटरों में आकर आकर के स्थित होते हैं तो वहां पर एक रासायनिक अभिक्रिया घटित होती है जिससे उत्पाद का निर्माण हो जाता है। और जब उत्पाद का निर्माण होता है तो ये यदि ये भरे हुए रहेंगे तो फिर नए उत्पाद कैसे बनेंगे? इसलिए जब इनमें इन स्थानों पर उत्पाद बन जाते हैं तो विशोषण की घटना घटित होती है, यानी कि वो उत्पाद बाहर निकल जाते हैं। और बाहर निकलेंगे तो ठोस का पृष्ठ फिर से क्या हो जाएगा, खाली हो जाएगा। इसका अर्थ अब इसमें नए जो अभिकारक हैं वह आ सकते हैं और वहां पर फिर से वो रासायनिक अभिकारक उत्प्रेरकों की उपस्थिति में उत्पादों में परिवर्तित होंगे और फिर वह उत्पाद भी विशोषण की क्रिया के कारण बाहर निकल जाएंगे और फिर नए अभिकारक आएंगे। तो यह हम कह सकते हैं उत्प्रेरण की घटना में विशोषण का यह हम कह सकते हैं काम है कि विशोषण नहीं होगा तो ठोस के पृष्ठ पर क्या होंगे, स्टार्टिंग में जो उत्पाद बने वही बने रह जाएंगे, तो नए उत्पाद तो बनेंगे नहीं। तो इसलिए विशोषण की क्रिया आवश्यक है। तो प्यारे बच्चों, यहां हमने NCERT के जो हमारा टॉपिक था, ये चैप्टर था पृष्ठ रसायन, उसके कुछ और टॉपिक्स को आपके सामने रखा, जिसमें स्टार्टिंग में हमने आपको एंजाइम्स बताया और उसको डिटेल में आपको समझाने की कोशिश करी और लास्ट में हमने देखा कि उद्योगों में किस प्रकार से उत्प्रेरकों का उपयोग किया जाता है और साथ में NCERT के जो मिड एक्सरसाइज के प्रश्न हैं उनको भी हल किया। मुझे उम्मीद है आपको आसानी से समझ में आया होगा। टॉपिक कठिन नहीं है, काफ़ी आसान है। ये पूरा, मैं कहूँ पूरा का पूरा चैप्टर ही ये आसान है, इसमें कोई ज़्यादा डेरिवेशन नहीं है, सिंपल सी थ्योरीज हैं, यदि आप एक बार समझ लेंगे तो काफ़ी आसान रहेगी। तो फिर मिलते हैं अगली क्लास में, तब तक के लिए गुड बाय।